खुद की तरक्की में इतना समय लगा दो कि दूसरे की बुराई के लिए आपके पास समय ही ना हो, और जिस दिन आप दूसरों की बुराई करना छोड़ देंगे और वो पूरा समय, हर एक समय जो है वो अपने सक्सेस के पीछे लगा देंगे जिंदगी में, जिस दिन ना एक समय लाइफ में ऐसा आएगा आप अपने आप को जहां पर देखना चाहते थे आप अपने आप को वहां पर पाएंगे। बिल्कुल सच्चाई है। इसी के साथ क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा आज के क्लास के टाइमिंग को आप देख लेना ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। और आज दिन में एक बजे आपको एक वीडियो मिलने वाला है जो इस हफ्ते क्या शेड्यूल चलेगा, मैथ Reasoning का क्लास कैसे चलेगा, पूरा वीडियो आज आपको मिलेगा। तो वो वीडियो एक बजे आप सभी एक बार चेक कर लेना। और जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है आप success key98.net पर जाकर दे सकते हैं और वहां से अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल तक आने वाले हर एग्जाम का एसएससी, बैंक और रेलवे हर एग्जाम का मॉक टेस्ट आप वहां पर दे पाओगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। और मॉक टेस्ट आप हमारे एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं जो है success key98, जो एप्लीकेशन आपको गूगल के प्ले स्टोर के ऊपर भी मिल जाएगा। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 10 और 11 फरवरी की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो देखते हैं पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का पहला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा बागवानी मेला किस शहर में आयोजित किया जाएगा? और ये आयोजित किए जाना है कहां पर? बेंगलुरु में। और बेंगलुरु आपका कर्नाटका का राजधानी है। और कर्नाटका के सीएम कौन है? येदियुरप्पा। राज्यपाल है वजुभाई वाला और कैपिटल बेंगलुरु खुद। ठीक है, तो देश का सबसे बड़ा बागवानी मेला यानी बिगेस्ट हॉर्टिकल्चर फेयर जो है यह आयोजन होने वाला है कहां पर? तो बेंगलुरु में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2019 में प्राकृतिक आपदाओं के कारण दुनिया को यानी पूरे वर्ल्ड विश्व भर को कितने बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है? किसकी वजह से? तो नेचुरल डिजास्टर की वजह से। और वो बहुत बड़ी रकम, रकम है 232 बिलियन डॉलर। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किस कंपनी को इजरायली कंपनी के साथ उन्नत सशस्त्र यूएवी बनाने का आदेश मिला है? और वो कंपनी कौन सा है? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड यानी एच ए एल। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है कि इजराइल का मुद्रा यानी करेंसी, इजराइल का कैपिटल और इजराइल के राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट का नाम आपको कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किसने 2003 किलोग्राम भार उठाकर राष्ट्रीय रिकॉर्ड कायम करते हुए स्वर्ण पदक जीता है? 203 किलोग्राम वजन उठाकर कौन है जिन्होंने नेशनल रिकॉर्ड बना दिया है और गोल्ड मेडल भी जीता है साथ ही साथ? तो उनका नाम है आपका क्या? मीराबाई चानू, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, रणजी ट्रॉफी में 12000 रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए? आप सभी को पता है रणजी ट्रॉफी जो है वो किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो वो जुड़ा हुआ है आपका क्रिकेट से। और वो कौन से खिलाड़ी है? तो वो खिलाड़ी है आपके वासिम जाफर। बहुत सारे रणजी मैच खेले हैं, इंडिया में भी इनको बहुत सारा मौका मिला है, अच्छे खेले भी हैं, मतलब बोल सकते हो ऑन एन एवरेज औसत खेले, ठीक है। इंडिया की तरफ से भी ये ओपन, ओपनिंग बैट्समैन थे, और टेस्ट मैच में बहुत आप इनको देखे भी होंगे। और ये किस कंट्री और कहाँ के लिए खेलते हैं? तो ये मुंबई महाराष्ट्र के लिए खेलते हैं क्रिकेट, रणजी ट्रॉफी, ठीक है। तो वासिम जाफर पहले खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने रणजी ट्रॉफी में 12000 रन बनाए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, हाल ही में निधन होने वाले, जिनका निधन हो गया है, जिनका नाम क्या था? डैनियल अर्प मोई, यह किस देश के राष्ट्रपति थे, यह आपको बताना है। तो डैनियल अर्प मोई जो है वह केन्या के राष्ट्रपति थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। आपको एक बात और बता दूं, अभी केन्या का राष्ट्रपति कौन है? तो वो है आपके उहुरू केन्याटा। और कैपिटल क्या है केन्या का? तो नैरोबी। और करेंसी क्या है? तो केनियन शिलिंग, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश ने 2035 तक नई पेट्रोल कार बिक्री पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? यानी जितने भी पेट्रोल कार हैं वह जो है वो पूरी तरह से बैन कर दिया जाएगा 2035 तक। कौन से देश में? यानी 2035 के बाद पेट्रोल कार आपको वहां पर नहीं मिलेगी। और ये डिसीजन लिया गया है ब्रिटेन के द्वारा, यानी यूके के द्वारा, ठीक है। इंग्लैंड भी बोल सकते हो आप सभी।
और पीएम कौन है वहां के? तो बोरिस जॉनसन। कैपिटल लंदन, मुद्रा पाउंड स्टर्लिंग, ठीक है। तो ब्रिटेन में जो है 2035 के बाद पेट्रोल कार पर बिक्री का बिक्री के ऊपर प्रतिबंध यानी बैन लगा दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, पेंशन फंड नियामक के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, उनका नाम बताना है। Who has been appointed as a whole time member of pension fund regulator, और उनका नाम है आपका प्रमोद कुमार सिंह, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने, सरकार ने अगले पांच वर्षों में रक्षा निर्यात के लिए कितने बिलियन डॉलर का लक्ष्य जो है वो रखा है? The government has set a target of how many billion dollar for defence export in next five year. 2025 तक, ये याद रखिएगा। कितने बिलियन डॉलर? तो पांच बिलियन डॉलर का, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने, सरकार ने किस निकाय के नियामक नियंत्रण में सहकारी बैंकों को लाने का निर्णय लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। The government has decided to bring cooperative bank under the regulatory control of which body? तो Reserve Bank of India, option number B. और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के राज्यपाल कौन है? शक्तिकांत दास। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना। नई जो S F U R T I जो स्कीम है, योजना जो है, उसका उद्देश्य क्या है? पहले आप इसका फुल फॉर्म सुन लो। Scheme of fund and regeneration of traditional industry, पारंपरिक उद्योग के उत्थान के लिए कोष की योजना, इसका फुल फॉर्म है। आप सभी एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछ सकता है एस फुर्ती में आर का मतलब क्या है या टी का मतलब क्या है या यू का मतलब क्या है। तो याद रखिएगा इस चीज को आप बहुत अच्छे से पढ़ना, इसका फुल फॉर्म को, ठीक है। Scheme of fund for regeneration of traditional industry, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन के ऊपर, इसका मेन उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है आपका पारंपरिक उद्योग का विकास। क्वेश्चन हिंदी में पढ़ने पर ही पता चल रहा है कि इसका आंसर जो है वो बी होगा, डेवलपिंग ऑफ ट्रेडिशनल इंडस्ट्री, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट था, इसको आप लोग एक बार ध्यान से देखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश ने भारत पर्यटकों के लिए बारह हजार रुपए प्रवेश शुल्क लाने का फैसला किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चर्चित क्वेश्चन है आज के डेट में। और वो देश है आपका भूटान, यानी अब भूटान जाने के लिए आपको बारह सौ रुपए जो है वो देने पड़ेंगे, जो पहले नहीं लगता था। और आज का आपका दूसरा प्रश्न है कि भूटान के प्रधानमंत्री का नाम और वहां का कैपिटल और वहां करेंसी, ये तीन चीज आपको भूटान के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का दूसरा प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, डब्ल्यू एच ओ ने उपन्यास कोरोना वायरस से लड़ने के लिए कितने मिलियन डॉलर का दान देने का जो है वो निर्णय लिया है? W H O World Health Organization ने बोला है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जो है वो 675 मिलियन डॉलर का जो है वो दान दिया जाएगा डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। आप सभी को पता है चाइना में बहुत तेजी से फैल रहा है ये बीमारी, और डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है? तो टेड्रोस एधोनोम। और डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वो है आपका जिनेवा में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वो 2020 दुबई समिति के भारत के सह अध्यक्ष की जिम्मेदारी जो है वो किसने संभाली है? तो जो भारत के तरफ से यूएई में जो भारत के राजदूत हैं, ठीक है, संयुक्त अरब इमारात में जो भारत की तरफ से राजदूत है जिनका नाम है नवदीप सिंह सूरी, इन्होंने ये पूरा जो जिम्मेवारी है वो संभाली है, ठीक है। और यूएई का मुद्रा क्या है? तो दिरहम, कैपिटल अबू धाबी, राष्ट्रपति है वहां के खलीफा बिन जयाद अल नहयान। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत के लिए बच्चों के संरक्षण कोष का अनावरण किसने किया है? और ये किया गया है ब्रिटेन के राजा जिनका नाम है प्रिंस चार्ल्स, उनके द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, किस कंपनी ने 5 मिलियन में डिजिटल कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है get me get me a shop खरीदा है? आपको बताना है, बहुत काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वो कंपनी है आपका इंस्टामोजो, ऑप्शन नंबर डी। अब इंस्टामोजो कैसी कंपनी आपने देखा होगा, पैसे वगैरह जो बहुत है डिजिटली एक्सेप्ट करती है और पेमेंट करती है। आपने देखा होगा कभी भी आप ऑनलाइन कभी पेमेंट करोगे तो आपके सामने इंस्टामोजो का जो है वो इंटरफेस खुल जाएगा। ये पेमेंट लेते भी है, पेमेंट देते भी है। आप बोल सकते हो ऑनलाइन पेमेंट करने का बीच का माध्यम है आपका इंस्टामोजो, इन वन वर्ड। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कौन सी कंपनी ने ड्रोन बनाने और बेचने के लिए इजराइल फॉर्म के साथ एक समझौता ज्ञापन पर जो है वो डील साइन किया है? शायद ये क्वेश्चन मैंने आपको स्टार्टिंग में ही करवा दिया है। और वो कंपनी कौन सा है? आपका एच ए एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 10 और 11 फरवरी का। इसका पूरा PDF आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा सभी का ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।